जी नमस्कार सभी को, हेलो हाय, कैसे हो आप सभी।
H
Hssc ने लिया बड़ा फैसला। जो रिजल्ट आपका कई सालों कई महीनों तक आता था, अब वह रिजल्ट कुछ ही घंटों में आएगा आपके सामने। ये आज की बड़ी खबर है आप सभी के लिए। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी तक जरूर पहुंच सके। हम जॉब से जुड़ी जानकारी और जॉब से जुड़ी खबर इस यूट्यूब चैनल पर लेके आते रहते हैं। आज Hssc ने क्या बड़ा फैसला लिया है, इसकी पूरी जानकारी देख लेते हैं।
आज
आज की खबर में आई है पूरी जानकारी। अब 48 घंटे में जारी होगा भर्ती का विस्तृत परिणाम। जो आपका रिजल्ट है वो 48 घंटे में जारी कर दिया जाएगा। ये आप सभी के लिए बड़ी खबर है। Hssc की तरफ से धमाका किया है Hssc ने एकदम बड़ा। आप सभी को इंतजार नहीं करना पड़ेगा छः महीने तक, एक साल तक, दो साल तक, तीन साल तक। अब आपका 48 घंटों में रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि उसके बाद भर्ती हाई कोर्ट में चली जाती है, कोई उस पर स्टे लगा देता है। इसके चलते बड़ा फैसला लिया है Hssc ने। इसकी पूरी जानकारी पढ़ लेते हैं। Hssc का फैसला, कई माह और कई साल तक करना पड़ता था इंतजार। जो आपको इंतजार करना पड़ता था कि रिजल्ट कितने दिनों में आएगा, कितने सालों में आएगा, अब वह इंतजार नहीं करना पड़ेगा। 48 घंटों के अंदर आपका रिजल्ट आपके सामने होगा। फिलहाल हरियाणा में भर्तियों के विस्तृत परिणाम को लेकर अभ्यर्थियों को काफ़ी भागदौड़ करनी पड़ती थी, आरटीआई लगानी पड़ती थी या फिर अदालत का दरवाज़ा खटखटाना पड़ता था।
फिलहाल
आयोग कई कई माह और साल तक भर्तियों के विस्तृत परिणाम जारी नहीं करता था।
आयोग
उदाहरण के तौर पर हैवी व्हीकल ड्राइवर की भर्ती का परिणाम मार्च 2018 में परिणाम जारी किया गया था। इस भर्ती का विस्तृत परिणाम मई 2021 में जारी हुआ है। देखो भाई, 2018 में हैवी व्हीकल ड्राइवर की भर्ती हुई थी, उसका परिणाम 2018 में जारी हुआ था और इसका जो अंतिम परिणाम है वो 2021 में जारी हुआ है। यानी कि कितने साल लग गए, तीन साल लग गए कम से कम रिजल्ट आने आने में। इसकी पूरी जानकारी आगे देख लेते हैं। भर्ती का अंतिम परिणाम जारी करने के 48 घंटे के अंदर ही विस्तृत परिणाम भी जारी होगा। चयनित न होने वाले अभ्यर्थियों को सूची से बाहर होने का कारण बताया जाएगा। अभ्यर्थियों के संतुष्टि अदालतों में बढ़ने केसों से बचने के लिए हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने यह फैसला लिया है। चयनित अभ्यर्थियों की लिखित परीक्षा में अंक, सामाजिक आर्थिक आधार के अंक आदि की जानकारी दी जाती है, लेकिन फेल अभ्यर्थियों को यह जानकारी नहीं दी जाती।
लेकिन
अब अंतिम परिणाम जारी होने के 48 घंटे में उनकी सूची से बाहर होने का कारण पता चल जाएगा। अंकों में समेत कट ऑफ की पूरी जानकारी मिल जाएगी। आयोग ने चेयरमैन भोपाल सिंह खदरी ने पुष्टि की है। हर भर्ती में चयनित सूची के साथ ही प्रतीक्षा सूची बनाई जाती है। चयनित सूची में से नियुक्ति नहीं लेता है, कागजों में कमी पाई जाती है तो वेटिंग वालों को नियुक्ति के लिए बुलाया जाता है।
कागजों में
ये आप सभी के लिए बड़ी जानकारी थी कि Hssc ने लिया है बड़ा फैसला और 48 घंटों में परिणाम होगा आपके सामने। ये आज की बड़ी खबर थी। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी तक जरूर पहुंच सके। हम जॉब से जुड़ी जानकारी और जॉब से जुड़ी खबर इस यूट्यूब चैनल पर लेके आते रहते हैं।